हेलो गाईज, वेलकम बेक तो माई चैनल, गाईज, आज हम बात करने वाले हैं इस यूरीस पास टैबलेट के बारे में, जातर वूमेंस में यूरीन से रिलेटेड प्रोब्लम होती रहती है, जैसे कि वूमेंस को कंटीन्यू यूरीन आना, या फिर यूरीन में इन्फेक्श के लिए है, इस टैबलेट को मेंस भी यूज कर सकते हैं, तो गाईज, इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके यूजे, साइड इफेक्शन, डोजेज, एंड सब्सिट्यूट्स के बारे में, तो गाईज, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा, अगर अभी तक आप आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या है, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही मेडिसिन से रेलेटेड चैनल और सच इन्फोर्मेशन लाते रहते हैं, तो गाईज, चलिए शुरू करते हैं, यूरीस पास का बना हुआ ब्रेंड है, और इसके अंदर फ्लैवोकसेट 200 mg होता है, फ्लैवोकसेट यूरीनरी ब्लैडर की मास पेशो को अराम देकर काम करता है, और बार बार होने वाले कंटीनी यूरीन और अनकंट्रोल्ड यूरीन को रोकता है, बात करते हैं इस टैबलेट के यूज जासे पेशाम में दर्द होना या फिर जलन होने की प्रोब्लम में इस टैबलेट का यूज किया जाता है, वैसे तो जाद तर इस टैबलेट का यूज ओवर एक्टिंग यूरीनरी ब्लैडर और पेशाम में जलन होने की प्रोब्लम में जादा किया जाता है, बात करते हैं इस टैबलेट के side effects के बारे में तो इस टैबलेट को लेने से आपकी बूडी पर क्या क्या side effects हो सकते हैं, वैसे तो guys इस टैबलेट के ना के बराबर side effects होते हैं, जैसे कि आपका मुझ सुख सकता है, कब्स होने की प्रोब्लम हो सकती है चक्कर आ सकते है हैडेक हो सकता है घबराट हो सकती है और इसकी इन भी ड्राय हो सकती है अगर आप ये टैबलेट ले रहे हैं या फिर लेना स्टार्ट करते हैं अगर आपको इन में से कोई भी प्रोब्लम होती है या फिर feel होता है तो जल से जल अपने डोक्टर से consult जरूर करें इस टैबलेट को लेने से पहले कुछ बातों का जरूर धियान दें मतलब कि इसके precautions जैसे कि अगर आप pregnant हो, feeding कराते हो, drug allergy हो मतलब कि इस टैबलेट में दिये गए salt से allergy होना और gastrointestinal की problem हो, अगर आपको इन में से कोई भी problem हो या फिर आपका इन में से कोई भी treatment चल रहा हो तो पहले अपने डोक्टर से consult करें, फिर इस टैबलेट को यूज करें क्यूंकि डोक्टर आपकी medical conditions देखकर इस टैबलेट को prescribe करेगा बात करते हैं इस टैबलेट के doses के बारे में, तो इस टैबलेट को लेने का सबसे best तरीका क्या है इस टैबलेट को आप दिन में 2-3 बार कुछ खाने के बाद ले सकते हैं इस TABLET को पानी के साथ ही लें इस TABLET को बिना तोड़े और बिना चबाय लिया जाता है और बच्चों से इस TABLET को दूर रखें अगर आपको अभी भी इस TABLET से related कोई भी डाउट है तो आप हमसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूर सकते हैं प्लीज लाइक शेयर कमेंट करें भीना मत जाना मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स पर वोचिंग एंड टेक केर